Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी science educator doctor Muskan and students Magnet Brains में आपका स्वागत है। Magnet Brains में मिलती है फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। यहाँ पे आपको किसी भी तरीके के पेमेंट ट्रांजैक्शन की नीड नहीं है students, because Magnet Brains high quality education वो भी एकदम फ्री आप तक पहुँचाते हैं। Magnet Brains e books and e notes भी प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है उसे क्लिक कीजिए। एंड स्टूडेंट्स आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट विजिट कर सकते हैं जो है W W W dot Magnet Brains. And students वहाँ जाने के बाद आपको क्या करना है, क्लिक करना है ऑप्शन पे गेट ई बुक्स एंड आपको Magnet Brains की e books and e notes download हो जाएंगी along with daily practice papers. लेकिन उसके लिए आपको जाना है W W W dot Magnet Brains dot com. And student Magnet Brains YouTube, Facebook, WhatsApp, Telegram सभी जगह अवेलेबल है, लेकिन आपको Magnet Brains को फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप अभी तक नहीं करते तो जल्दी जाइए Magnet Brains को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। एंड स्टूडेंट्स Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। तो आपके अगर फ्रेंड्स हिंदी मीडियम से हैं तो उनको बताइए about Magnet Brains. Magnet Brains U, UP board, then MP board, Rajasthan board, Delhi board, CBSE board के लिए एजुकेशन तो प्रोवाइड करते ही हैं, साथ ही साथ spoken English, Vedic maths, crash courses जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। सो, देरी किस बात की, बहुत सारी पढ़ाई है Magnet Brains के पास, लेकिन आपको बस Magnet Brains को लाइक करना है, फॉलो करना है एंड सब्सक्राइब करना है। सो स्टूडेंट्स आज के सेशन में हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर थ्री जो heat है class 7 science का। सो स्टूडेंट्स heat क्या है, अकॉर्डिंग टू you heat क्या है? आप कहते हो आपको गर्मी लग रही है, है ना? आपको गर्मी कब लगती है? जब आपके सराउंडिंग्स बहुत ही ज़्यादा हॉट होता है तो हमें गर्म लगता है। लेकिन विंटर्स में आपको गर्मी नहीं लगती, विंटर्स में आपको ठंड लगती है। सो, ये कौन है जो टेम्परेचर डिसाइड करता है? एंड कभी आपने सोचा है कि गर्म ठंडे हम उसके हिसाब से कपड़े पहनते हैं? आप गर्मी में फुल वुलन क्लोथ्स तो नहीं पहन सकते एंड उसी की तरह आप विंटर में शॉर्ट क्लोथ्स भी नहीं पहन सकते। सो, हर सीज़न के अकॉर्डिंग हम ड्रेसअप करते हैं क्योंकि हमारी बॉडी बहुत जल्दी बीमार पड़ जाती है। अगर ठंड में हम शॉर्ट्स क्लोथ्स पहने और समर के क्लोथ्स पहने तो हम बहुत जल्दी बीमार पड़ जाएंगे, और धूप में अगर हमने वुलन क्लोथ्स पहन के हम धूप में चले गए तो स्वेटिंग की वजह से हम बीमार हो जाएंगे। एंड स्टूडेंट्स कभी आपने नोटिस करा है जब भी मम्मी खाना लाती है आपके सामने तो वो खाना गरम होता है। आपको कैसे पता वो खाना गरम है? क्योंकि उसके अंदर से वेपर्स निकल रहे होते हैं, वो फ्रेशली कुक्ड खाना है। एंड स्टूडेंट्स, उसी की जगह अगर आप रेफ्रिजरेटर खोल दो तो आपको ठंडी हवा आती है। तो मैम कब से हॉट कोल्ड हॉट कोल्ड क्यों बता रही है? क्योंकि यही है आज का हमारे टॉपिक। सो स्टूडेंट्स, हॉट आप कैसे बता सकते हो कोई को, आ, कि कोई चीज़ हॉट है? सबसे पहले तो आप या तो उस चीज़ को टच करके देख सकते हो या आप उस चीज़ के पास जाके फील कर सकते हो। जैसे कि अगर कोई गरम गरम फ्राइंग पैन आपके सामने रख ले तो आप जैसे ही टच करने वालोगे आपको उसकी heat आ जाएगी। एंड उसी की जगह अगर आप आइस को टच करो तो क्या होगा? ठंडा लगेगा। सो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम हॉट एंड कोल्ड में डिफ्रेंशिएट करते हैं किसी भी चीज़ को टच करके। एंड टच हम कैसे करेंगे? टच हम करते हैं अपने हाथों के सेंसेस से। आपको पता है आपकी बॉडी में कई तरीके के रिसेप्टर्स हैं। कुछ रिसेप्टर्स हैं जो आपको हॉट एंड कोल्ड बताते हैं, अब वो आपके पूरे शरीर में, बॉडी में स्प्रेड होते हैं। जैसे ही गर्मी आएगी हॉट रिसेप्टर्स एक्टिव हो जाते हैं, गरम गरम गरम, और जैसे ही ठंड आएगी तो कोल्ड रिसेप्टर्स एक्टिव हो जाएंगे। जब भी आप किसी हॉट चीज़ को टच करोगे तो हॉट रिसेप्टर्स एक्टिव होंगे, और उसी की जगह अगर आप किसी कोल्ड चीज़ को टच करोगे तो कोल्ड रिसेप्टर्स एक्टिवेट होंगे। आपकी बॉडी में पेन रिसेप्टर्स भी है कि जैसे ही आपको कोई पिंच करता है तो आपको दर्द होता है। वो दर्द क्यों होता है? क्योंकि उस जगह के पेन रिसेप्टर्स एक्टिवेट हो गए। सो, ऐसे ही हमारी बॉडी में अलग-अलग फंक्शन के रिसेप्टर्स हैं जो हमारे स्किन में प्रेजेंट रहते हैं, जो हमें सेंसेस बताते हैं कि कोई भी चीज़ ठंडी है या गर्म है। सो, इस पूरे ही चैप्टर में हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे हॉट एंड कोल्ड में हम डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं और एक्चुअली ये heat कैसे प्रोड्यूस होती है, एंड then इसी के बारे में हम सारे आपके डाउट्स क्लियर करेंगे। अब सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हमने देख लिया हॉट एंड कोल्ड क्या है। उसके बाद हम बढ़ते हैं मेजरिंग टेम्परेचर। अगर मैं आपसे कहूँ कि आसमान का तापमान 40 डिग्री है आज, तो 40 डिग्री क्या है? ये मैंने टेम्परेचर को मेजर करा। जो हमारे वेदर फोरकास्ट होता है, जो हर यूट्यूब पे, व्हाट्सएप पे सब जगह हमको आ जाता है कि आज का टेम्परेचर क्या है। सो, वो लोग क्या करते हैं स्टूडेंट्स, वो लोग एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर को मेजर करते हैं। अगर आपने कभी नोटिस करा है कि आप जब बीमार पड़ते हो तो आपकी मम्मा एक थर्मोमीटर ला के देती है एंड then आपके टंग के नीचे वो प्लेस कर देती है। सो, वो थर्मोमीटर क्या है? वो थर्मोमीटर आपको आपकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाता बताता है, क्योंकि जब भी हम बीमार पड़ते हैं तो हमारा जो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है उससे थोड़ा ज़्यादा हो जाता है एंड उस ज़्यादा को मेजर करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? एक इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं जिसको हम थर्मोमीटर कहते हैं। सो, हम देखेंगे कि हमने मेजर कैसे करा अपना बॉडी टेम्परेचर, एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर एंड थर्मोमीटर को कैसे यूज़ करते हैं। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम देखेंगे मेजरिंग टेम्परेचर में कि हमने थर्मोमीटर का कैसे यूज़ करा, उसके अंदर जो मर्क्यूरी है वो क्या है, हम थर्मोमीटर को यूज़ करने से पहले क्यों उसको मूव करते हैं। हर एक चीज़ का एक लॉजिक है, एक रीज़न है। थर्मोमीटर को कहाँ प्लेस करना चाहिए, अपने माउथ में या आर्मपिट्स में, ये सारी ही चीज़ें, आपके सारे ही कंसेप्ट्स हम पढ़ेंगे मेजरिंग टेम्परेचर में। उसके बाद आते हैं स्टूडेंट्स लेबोरेटरी थर्मोस्टेट पे। अब स्टूडेंट्स जो बड़ी बड़ी लैब्स होती हैं, फैक्ट्रीज होती हैं, जब उनको टेम्परेचर मेजर करना होता है तो वो यूज़ करते हैं लेबोरेटरी थर्मोमीटर का। सो, हम देखेंगे कि वहाँ पे इनके क्या यूजेस हैं, ये कैसे यूज़ किए जाते हैं। Is that clear? उसके बाद आते हैं ट्रांसफ़र ऑफ heat. क्या कभी आपने सोचा है कि डेजर्ट्स में दिन के टाइम तो बहुत गर्मी होती है लेकिन रात के टाइम ही ठंड हो जाती है? ऐसे दिन और रात में जो ट्रांसफ़र ऑफ heat हुआ है इसके बारे में हम देखेंगे इस पार्ट में जो है ट्रांसफ़र ऑफ heat कि day breeze, night breeze, day breeze इतनी हॉट होती हैं, नाइट ब्रीज इतनी कोल्ड क्यों होती हैं? क्योंकि ट्रांसफ़र ऑफ heat हो गया है सराउंडिंग में। सो, इसी साइकिल के बारे में हम देखेंगे ट्रांसफ़र ऑफ heat में। उसके बाद स्टूडेंट्स हम आएंगे कि क्यों हम गर्मी में गर्मियों वाले कपड़े पहनते हैं और क्यों हम ठंड में ठंड वाले कपड़े पहनते हैं। क्योंकि स्टूडेंट्स जब ठंड होती है तो टेम्परेचर बहुत ही कम हो जाता है सराउंडिंग्स का, और कम टेम्परेचर में हम क्या यूज करते हैं? वूल। वूल किसका बना है? एनिमल के हेयर से लेके हम वूल बनाते हैं जो बहुत ही ज्यादा इंसुलेटिंग होता है। इंसुलेटिंग का मतलब वो इतना प्रॉपर एक शील्ड बना दे लेता है हमारी स्किन के बाहर कि जैसे ही ठंडी हवा आती है वो उसको क्रॉस ही नहीं कर पाती। तो जब भी कोई ठंडी चीज़ हमारी बॉडी को क्रॉस नहीं कर पाएगी तो वो हमें गर्मी पहुंचाएगी। इसलिए विंटर्स के टाइम में हम वुलन चीज़ें पहनते हैं, हम गर्म चीज़ें पहनते हैं, हम sweat shirts, hoodie, cap and gloves, socks, इन सब का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि आसमान में चारों तरफ बहुत ही ज़्यादा कम टेम्परेचर होता है और हम बीमार ना पड़ें और हमें ठंड ना लग जाए, इसलिए विंटर्स में हम विंटर क्लोथ्स पहनते हैं। लेकिन स्टूडेंट समर्स में तो टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा होता है और ज़्यादा टेम्परेचर में तो हम एसी के बिना सर्वाइव ही नहीं कर सकते, हम फैन एंड कूलर्स के बिना सर्वाइव ही नहीं कर सकते, हम वुलन क्लोथ्स तो बिल्कुल सोच ही नहीं सकते पहनने का, क्योंकि स्टूडेंट्स हमारी बॉडी को heat देनी है। अगर हमने अपनी बॉडी को वुलन क्लोथ्स से पैक कर लिया समर्स में तो हमारी बॉडी बहुत ही हीट अप हो जाएगी, क्योंकि एयर ही पास नहीं होगी। एंड क्योंकि आसमान में टेम्परेचर इतना ज़्यादा है, इसीलिए हम समर क्लोथ्स पहनते हैं, खुले खुले कपड़े पहनते हैं, कॉटन के कपड़े पहनते हैं, हैट्स का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम heat या सन से प्रोटेक्ट करना होता है अपने आप को। Is that clear? तो ये चीज़ हम अच्छे से समझेंगे अपने kinds of clothes we wear in summers and winters में। उसके बाद स्टूडेंट्स जब हमने ये सारे कंसेप्ट्स अच्छे से समझ लिए, उसके बाद हम आएंगे ncert सॉल्यूशंस। हम एक एक क्वेश्चन को बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से प्रॉपरली समझेंगे। आप जा सकते हैं ncert सॉल्यूशंस पे चैप्टर नंबर 3 heat के। उसके बाद हम हम आएंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पे, क्योंकि इसके बिना तो कोई भी नॉलेज अधूरी है। जब तक आपने पूरी अपने कंसेप्ट्स को अप्लाई करके नहीं देखा क्वेश्चंस में, और अगर आप क्वेश्चंस को सॉल्व ही नहीं कर पा रहे तो इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि आपको वो टॉपिक समझ ही नहीं आया। तो इसीलिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, ताकि आपको ये समझ आ पाए कि कौन सी चीज़ आपको समझ में आई है और कौन सी चीज़ आपको समझ में नहीं आई है, और ये चीज़ का डिफरेंस आपको सॉल्व करना होगा। इसको पता करने के लिए आपको सॉल्व करना होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। उसके बाद हम आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे। हर चैप्टर में कुछ टॉपिक्स होते हैं जो ज़्यादा वेटेज गेन करते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जो हर साल एग्जाम्स में आते हैं। तो उन क्वेश्चंस को हम मिल के डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में। और यही वो आ, कह सकते हो सेशन होगा स्टूडेंट्स, जहाँ पे आप अपने नोट्स जो आपने पूरे साल थ्रू आउट द ईयर बनाए हैं उसको रिफाइन कर सकते हो। हर नोट्स के बाद आप लिख सकते हो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और फटाफट से उनका रिवीजन करके आपको वो सारी चीज़ें ब्रशअप हो जाएंगी जो हमने थ्रू आउट द ईयर एक एक करके पढ़ी है। उसके बाद लास्टली हम आते हैं कंप्लीट चैप्टर रिविजन पे, जिसमें हम आपको इंटायर पूरा चैप्टर बहुत ही जल्दी एकदम आपकी उंगलियों में हो जाएगा, आपको सारे कंसेप्ट्स फिंगर टिप्स पे होंगे, आपको सब याद हो जाएगा। तो complete chapter revision will be a complete revision of the entire chapter, जिसमें अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, ये होगा हमारा पूरा pattern chapter number three heat के साथ। एंड स्टूडेंट्स ऐसी ही और वीडियोस के लिए और अच्छे नॉलेजेबल कंटेंट के लिए आपको फॉलो करना है Magnet Brains को। Magnet Brains e books and e notes भी प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है उसे क्लिक कीजिए या आप विजिट कर सकते हैं Magnet Brains की वेबसाइट पे जो है www.magnetbrains.com एंड वहां जाके आपको क्लिक करना है Grab E-Notes पे। सारे videos class wise subject wise सभी कुछ अवेलेबल होगा, डेली प्रैक्टिस पेपर्स सभी कुछ आपको बस विजिट करना है www.magnetbrains.com। एंड स्टूडेंट्स आप इंग्लिश मीडियम के हो, हिंदी मीडियम के हो, तो Magnet Brains दोनों ही मीडियम्स को एडुकेशन प्रोवाइड करते हैं यूट्यूब पे। अगर आपके फ्रेंड्स हिंदी मीडियम से हैं तो उनको जाके बताइए कि हिंदी मीडियम चैनल भी अवेलेबल है यूट्यूब पे। Delhi board, CBSE board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board जैसे सारे ही बोर्ड्स के लिए एजुकेशन प्रोवाइड तो होती ही है, लेकिन उसके साथ साथ spoken English, Vedic maths, crash courses जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल है। Magnet Brains अवेलेबल है WhatsApp, YouTube, Facebook, Twitter, Telegram सभी जगह। लेकिन आपको Magnet Brains को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है एंड शेयर करना है। मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिए। मेरी नेक्स्ट वीडियो से अपडेटेड रहिए। एंड जैसा मैं हमेशा कहती हूँ students, stay tuned and happy learning and have a nice day.